हाय दोस्तों, welcome back to War of Processors. आज करेंगे Moto Edge 50 Pro versus OnePlus Nord CE4। दोनों में ही सेम प्रोसेसर है, स्नैपड्रैगन 7 जेन 3, तो मजा आएगा देखने में कौन सा ज्यादा ऑप्टिमाइज्ड है। साथ ही में Redmi Note 13 Pro Plus versus Realme 12 Pro Plus में ये पता चल जाएगा कि Dimensity 7200 Ultra better है या फिर स्नैपड्रैगन 7s Gen 2 का ऑप्टिमाइजेशन। बाय the way, अगर आप चैनल पर न्यू हो तो मैं हूं ऋतिक, आप देख रहे हो gizbot, और ऐसी डिटेल्ड टेस्टिंग अगर आपको पसंद है तो सब्सक्राइब कर लो और कैमरा कंपैरिजन सबसे पहले देखने के लिए घंटी दबा दो। अब फटाफट से आपको टेस्टिंग के रूल्स बता देता हूँ। चारों फोन्स फुल चार्ज्ड हैं, सबका एयरप्लेन मोड ऑन कर दिया है और चारों को ही कनेक्ट कर दिया है सेम वाईफाई नेटवर्क से। ऑल्सो ब्राइटनेस भी मैक्स आउट कर दिया है मैंने सबकी। रिफ्रेश रेट यहाँ पे मोटोरोला में 144 हर्ट्ज है, पर बाकी सब में 120 हर्ट्ज, तो सभी को मैंने 120 हर्ट्ज पर ही सेट कर दिया है ताकि भाई बैटरी ड्रॉप ऑफ का आपको अच्छे से आइडिया लग पाए। वैसे यहाँ पे परफॉर्मेंस मोड तो चारों फोन्स में है, लेकिन मोटोरोला में सिर्फ ऐप के लिए है, लेकिन बाकी के तीनों ही फोन्स में अलग से परफॉर्मेंस मोड दे रखा है। तो देखने वाली बात होगी कि भाई मोटोरोला का परफॉर्मेंस ओवरऑल कैसा रह पाता है बाकी फोन्स के कंपैरिजन में। एंड ऑफ कोर्स चारों ही फोन्स अपने लेटेस्ट सॉफ्टवेयर वर्जन पर अपडेटेड है। पूरे दो घंटे की लगातार रियल लाइफ और बेंचमार्क टेस्टिंग करेंगे and tension not, battery drain और हीटिंग भी चेक करेंगे। तो शुरू करते हैं वार्म अप से। गीक बेंच का एक राउंड रन करते हैं सबसे पहले। यहाँ पर बाजी मार ली है Moto Edge 50 Pro ने और उसके जस्ट 2-3 सेकंड बाद Nord CE4 ने भी। तीसरे नंबर पर है Redmi Note 13 Pro Plus और रेस में काफी पीछे छूट चुका है Realme 12 Pro Plus। अब भाई स्कोर्स देखकर तो एक बात बिल्कुल क्लियर है कि Snapdragon 7 Gen 3 थोड़ा ज्यादा फास्ट है 7s Gen 3 और Dimensity 7200 Ultra से। सबसे पहले बात करें Redmi Note 13 Pro Plus versus Realme 12 Pro Plus की, तो यहाँ पर सिंगल कोर में लीड है Redmi के पास, लेकिन मल्टी कोर स्कोर में आगे निकल जाता है Realme। वहीं देखा जाए Snapdragon 7 Gen 3 में तो यहाँ पर सिंगल कोर में आगे है Nord CE4 और मल्टी कोर स्कोर में आगे है Moto Edge 50 Pro। खैर बात करें टेम्परेचर्स की तो रूम फिलहाल हो रहा है 29.7 डिग्रीज, Redmi जा रहा है 37 पर, Realme है 38.2, मोटो जा रहा है 37.1 और Nord CE4 37.4। अब वैसे तो सिर्फ ये एक वार्म अप राउंड था, सारे फोन्स को एक मौका और देंगे, देखते हैं कि क्या इनके स्कोर्स में हमें इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा, कौन सा फोन अपना स्कोर मेंटेन कर पाएगा या फिर भाई हमें ड्रॉप ऑफ देखने को मिलेगा इनके स्कोर्स में। तो भाई दूसरे राउंड में भी यहाँ पे बाजी मार ली है Moto Edge 50 Pro ने, लेकिन यहाँ पर साथ ही साथ 2-3 सेकंड के गैप में ही Nord CE4 ने भी अपना टेस्ट कंप्लीट कर लिया। 10 सेकंड बाद यहाँ पर Redmi Note 13 Pro Plus का भी टेस्ट कंप्लीट हो गया। और यार यहाँ पे एक चीज तो बोलनी पड़ेगी कि Dimensity 7200 Ultra थोड़ा ज्यादा फास्ट है Realme 12 Pro Plus के 7s Gen 2 से। और यहाँ पर स्पीड में फर्क आप तीनों ही फोन्स के यहाँ पे ऑप्टिमाइजेशन में देख सकते हो कि कितना टाइम एक्स्ट्रा लग रहा है यहाँ पे Realme के टेस्ट कंप्लीट होने में। खैर अब बात करें स्कोर्स की तो वही यहाँ पर Moto Edge 50 Pro ने दोनों ही सिंगल कोर और मल्टी कोर में सेकंड राउंड में लीड बना लिए, आगे निकल गया है Nord CE4 से। प्रोसेसर इसका यहाँ पर और भी ज्यादा खुल चुका है। वहीं बात करें 7200 अल्ट्रा वर्सेस 7s Gen 2 की, तो यहाँ पर सिंगल कोर में लीड अभी भी Redmi के पास है Note 13 Pro Plus के पास, लेकिन मल्टी कोर स्कोर में यहाँ पर लीड बरकरार कर रखी है Realme 12 Pro Plus ने। सीपीयू हीटिंग देखी जाए तो यहाँ पर सबसे ठंडा चल रहा है Nord CE4 40 degrees पर। उसके बाद आते हैं Realme और Moto, एंड यहाँ पर टेम्परेचर फ्लक्चुएशन थोड़ा देखने को मिल रहा है Redmi Note 13 Pro Plus में, कभी 47 तो कभी 39 पे जा रहा है एंड अभी 52 भी टच किया है इसने। बाकी बैटरीज देखोगे तो भाई यहाँ पर किंग निकल के एटलीस्ट स्टार्टिंग में तो आ रहा है Nord CE4 100% पूरी बैटरी मेंटेन कर रखी है इसने, जो इसमें एक्स्ट्रा बैटरी है उसका फायदा मिल रहा है इसको। बाकी दूसरे नंबर पर यहाँ पर काफी अच्छी बैटरी मेंटेन कर रखी है Redmi Note 13 Pro Plus ने भी, और तीसरे स्थान पर स्पॉट शेयर कर रहे हैं दोनों ही Realme और Moto। आगे बढ़ते हैं, चलते हैं AnTuTu benchmarking पे। चारों फोन्स के CPU, GPU, memory management सब चीज पर फुल जोर डालेंगे और देखते हैं सबसे ऑप्टिमाइज्ड किसका परफॉर्मेंस है इन सारे ही मामलों में। तो भाई यहाँ पर टेस्ट सबसे पहले कंप्लीट कर लिया है Nord CE4 और उसके बाद Redmi Note 13 Pro Plus ने, एंड ऑलमोस्ट 20 से 25 सेकंड बाद Moto Edge 50 Pro में भी हो गया है complete. And Moto Edge 50 Pro के ऑलमोस्ट एक मिनट बाद Realme 12 Pro Plus ने अपना टेस्ट कंप्लीट किया। और भाई यहाँ पर काफी सरप्राइजिंग स्कोर्स हैं, लेकिन सबसे पहले टेस्ट करते हैं टेम्परेचर्स। रूम हो रहा है 29.4, Redmi Note 13 Pro Plus जा रहा है 40.3, 40.4, Realme 12 Pro Plus है 43.6 पर, Moto Edge 50 Pro 41.1 और Nord CE4 41 touch कर रहा था। अब देखा जाए तो भाई फर्स्ट राउंड में काफी मस्त परफॉर्म किया Moto Edge 50 Pro ने, लेकिन भाई यहाँ पर आगे निकल गया है इससे Redmi Note 13 Pro Plus का Dimensity 7200 Ultra overall scores के मामले में। सरप्राइजिंग चीज ये है यहाँ पर कि CPU के मामले में और GPU के मामले में हल्का सा 19-20 आगे है Moto Edge 50 Pro, लेकिन मेमोरी मैनेजमेंट के मामले में ये काफी आगे निकल जाता है Redmi Note 13 Pro Plus। वहीं बात की जाए Redmi Note 13 Pro Plus और Realme 12 Pro Plus की, तो वही सारे ही मामले में आगे है Redmi Note 13 Pro Plus except for memory management, जो Realme 12 Pro Plus का थोड़ा बेटर है। एंड यहाँ पर ओवरऑल स्कोर वाइज सारे ही मामलों में सबसे बेटर निकल कर आया है Nord CE4 का ऑप्टिमाइजेशन। यहाँ पे दोनों ही Snapdragon 7 Gen 3 वाले फोन्स में अगर हम कंपैरिजन ड्रॉ करें तो बेटर निकल कर आया है सिंथेटिक बेंचमार्क्स के मामले में। अभी real life video editing test भी करेंगे, पर फिलहाल के लिए आगे है Nord CE4। लेकिन भाई एक मौका और देते हैं चारों ही फोन्स को, देखते हैं कि क्या ये अपना स्कोर मेंटेन भी कर पाते हैं और क्या भाई Moto Edge 50 Pro में हमें इंप्रूवमेंट देखने को मिल सकता है, क्या ये आगे निकल पाएगा Redmi Note 13 Pro Plus से या इवन बेटर निकल कर आ जाएगा Nord CE4 से, जिसमें सेम प्रोसेसर है Snapdragon 7 Gen 3।
तो वही यहाँ पर सेकंड राउंड में भी बाजी वापस से मार ली है Nord CE4 ने और सेम सा ही रिजल्ट है Redmi Note 13 Pro Plus ने सेकंड नंबर पे कंप्लीट किया ऑलमोस्ट एक दो सेकंड बाद। यहाँ पर Moto Edge 50 Pro का भी टेस्ट कंप्लीट हो गया, सेम ही टाइम थोड़ा एक्स्ट्रा इसने लगाया यहाँ पर। और इस बार भी सबसे लास्ट में टेस्ट कंप्लीट किया Realme 12 Pro Plus ने। अब वापस से थोड़े सरप्राइजिंग रिजल्ट आए हैं, पर सबसे पहले टेम्परेचर चेकआउट कर लेते हैं। रूम हो रहा है thirty point one degrees, Redmi Note 13 Pro Plus जा रहा है forty point eight degrees, Realme 12 Pro Plus है forty four point two, forty four point three जा रहा था। Moto Edge 50 Pro है 41.4 और Nord CE4 41.3। Temperatures वैसे यहाँ पे ऑलमोस्ट चारों फोन्स के बराबर ही हैं। अब बात करते हैं सरप्राइजिंग चीज की, तो भाई यहाँ पर ध्यान से आप स्कोर्स को देखो, Moto Edge 50 Pro ने काफी ज्यादा ड्रॉप कर दिया है। पहले राउंड में तो ये Redmi Note 13 Pro Plus से पीछे था, लेकिन अब ये Realme 12 Pro Plus से भी पीछे आ गया है। बाकी Nord CE4 तो मस्त आगे चल रहा है लीड में, लेकिन यहाँ पे काफी ज्यादा ड्रॉप ऑफ देखने को मिला Nord CE4 के स्कोर में भी, एंड साथ ही में Moto Edge 50 Pro के तो क्या ही कहने। बाकी Redmi Note 13 Pro Plus की थोड़ी तारीफ करनी पड़ेगी यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पे जो स्कोर है इसका, इसने काफी हद तक मेंटेन कर लिया। एंड इवन दो यहाँ पर Realme का स्कोर कम था, लेकिन भाई स्कोर तो इसने भी अपना मेंटेन कर लिया है। ओवरऑल Realme और Moto में जो फर्क है यहाँ पे स्कोर्स में आप देख रहे होगे, वैसे मेन फाइनल स्कोर में थोड़ा कम फर्क है, लेकिन जो ये डिफरेंस है वो निकल कर आ रहा है जीपीयू और मेमोरी मैनेजमेंट के मामले में। जीपीयू में थोड़ा सा आगे है Moto Edge 50 Pro, लेकिन यहाँ पर लीड बना ली है मेमोरी मैनेजमेंट के मामले में Realme 12 Pro Plus ने। बाकी बात की जाए बैटरी की, तो भाई अभी भी यहाँ पर लीड मेंटेन कर रखी है Nord CE4 ने 91% के साथ। सेकंड नंबर पे आता है Redmi Note 13 Pro Plus 87% पे। उसके बाद है Moto Edge 50 Pro, even though इसमें 4500 mAh की बैटरी है, ये आगे है Realme 12 Pro Plus से जिसमें 81% है। अब खैर ऑलमोस्ट एक घंटे से भी ज्यादा हो चुका है हमारी टेस्टिंग को, थोड़ा सा कूल ऑफ टाइम देते हैं सारे ही फोन्स को ताकि थोड़े ठंडे हो जाए, आराम करने का मौका मिल जाए इनको, और फिर वापस से चालू करेंगे अपनी टेस्टिंग को। तो यहाँ पर कूल ऑफ टाइम कंप्लीट हो गया है, बढ़िया ठंडा ठंडा होने का मौका मिल गया है चारों ही फोन्स को। और यहाँ पर आप देख सकते हो जो सारे ही फोन्स हैं ऑलमोस्ट 34-35 डिग्रीज के आसपास ही चल रहे हैं, ठंडे हो चुके हैं बिल्कुल। सीधे चलते हैं अपनी जीपीयू की टेस्टिंग पर, इससे हमें पता चलेगा जब आप लंबे टाइम तक गेमिंग करोगे तो कौन से फोन में सबसे स्टेबल गेमिंग कर पाओगे और फ्रेम रेट फ्रेम ड्रॉप का क्या सीन रहता है चारों ही फोन्स में।
तो वही यहाँ पर टेस्ट कंप्लीट हो गया है चारों ही फोन्स में। सबसे पहले टेम्परेचर्स देखेंगे। रूम हो रहा है 29.4, Redmi Note 13 Pro Plus जा रहा है 40.3, Realme 12 Pro Plus है 42.1, Moto Edge 50 Pro 41.2 और Nord CE4 42.9। अब कमाल की चीज यहाँ पर ये है कि दोनों ही Redmi Note 13 Pro Plus और Realme 12 Pro Plus stability के मामले में सबसे ऊपर निकल कर आए हैं। दोनों ही Snapdragon 7 Gen 3 वाले जो फोन्स हैं Moto Edge 50 Pro और Nord CE4, उनमें स्टेबिलिटी काफी कम देखने को मिली, खास करके Nord CE4 में। अब यहाँ पे Realme 12 Pro Plus में स्टेबिलिटी तो काफी अच्छी है, लेकिन बेस्ट लूप स्कोर इतना कुछ खास नहीं है। तो जब गेमिंग कर रहे होगे फ्रेम रेट्स थोड़े कम रख के खेलना पड़ेगा तो आपको स्टेबल गेम प्ले मिलेगा। Redmi Note 13 Pro Plus का बेस्ट लूप स्कोर यहाँ पर बेस्ट बेस्ट तो नहीं है, यहाँ पर ये पीछे रह जाता है बाकी के दोनों फोन से जिनमें आप थोड़े बेटर ग्राफिक्स पर खेल सकते हो। लेकिन भाई बेटर ग्राफिक्स का इतना फायदा नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे स्टेबिलिटी कम देखने को मिलेगी आपको, चाहे आप फ्रेम रेट और ग्राफिक्स बढ़ा लो। तो इन दोनों फोन्स में भी आपको या तो फ्रेम रेट कम करना पड़ेगा या फिर ग्राफिक की क्वालिटी। लेकिन Redmi Note 13 Pro Plus में काफी ज्यादा चांसेस हैं कि आपको सिमिलर ग्राफिक सेटिंग्स और FPS पर आपको थोड़ा बेटर गेम प्ले देखने को मिले। खैर जीपीयू की टेस्टिंग हो गई, अब चलते हैं सीपीयू की टेस्टिंग पर। चारों ही फोन्स के सीपीयू पर फुल लोड डालेंगे पूरे के पूरे 15 मिनट के लिए, देखते हैं कि स्टेबिलिटी के मामले में किसका सीपीयू सबसे बेस्ट निकल कर आता है। अब सीपीयू टेस्ट कंप्लीट हो गया है। Realme ने तो फुल ऊपर नीचे पहाड़ी बना दी है, पर सबसे पहले चेक करते हैं टेम्परेचर। रूम हो रहा है 30.3 degrees, Redmi Note 13 Pro Plus 41, Realme 12 Pro Plus 42.6, थोड़ा गर्म हो रहा है, Moto Edge 50 Pro 41.7 और Nord CE4 40.5। अब मजे की बात यह है जो फोन्स जीपीयू टेस्टिंग में पीछे थे वो सीपीयू टेस्टिंग में आगे निकल चुके हैं। थ्रॉटलिंग इन दोनों फोन्स में सबसे कम देखने को मिली और वैसे थ्रॉटलिंग के मामले में जरा सा ही पीछे था Redmi Note 13 Pro Plus, लेकिन यहाँ पर मैक्सिमम स्कोर देखोगे तो सबसे तगड़ा निकाल कर दिया है Moto Edge 50 Pro ने। अब भाई थोड़ा कंफ्यूजिंग सा मामला है क्योंकि कभी अच्छा परफॉर्म कर रहा है Moto Edge 50 Pro, कभी इतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा, लेकिन real life video editing test में सब खुलासा हो जाएगा। वैसे जो पिछला टेस्ट किया था मैंने Nord CE4 का, उसके कंपैरिजन में थोड़ा सा बेटर परफॉर्म किया है I think. वो वाला वीडियो आप जाके चेक कर सकते हो, ऊपर आई बटन में लिंक दे दूंगा। उस वीडियो में मैंने Nord CE4 का कंपैरिजन किया है Nothing Phone 2a, Poco X6 Pro और साथ ही में Realme 12 Pro इसके छोटे भाई से। बात करें यहाँ पे Realme 12 Pro की, तो यहाँ पर एक चीज भाई क्लियर हो गई है कि स्टेबिलिटी कुछ खास नहीं है। यहाँ पे मैक्सिमम स्कोर देख के तो आपको लगेगा कि भाई बढ़िया परफॉर्म किया है इसने, लेकिन भाई काफी थ्रॉटलिंग देखने को मिली इसमें, जिसके चलते इसका एवरेज स्कोर कम निकल कर आया है। और इसको कंपेयर करें Redmi Note 13 Pro Plus से, तो एवरेज स्कोर और मैक्सिमम स्कोर भले ही कम है Redmi का, लेकिन यहाँ पर स्टेबिलिटी काफी बेटर मिल जाती है आपको। खैर सीपीयू टेस्टिंग हो गई, जीपीयू टेस्टिंग हो गई, चलते हैं अपने फाइनल टेस्ट पर जो कि है real life video editing test. चारों फोन्स में मैंने सेम वीडियो इंपोर्ट कर ली है, सभी पर सेम फिल्टर भी लगा दिया है, एंड क्योंकि यहाँ पर मिड रेंज फोन्स हैं तो वीडियो एक्सपोर्ट करेंगे 1080p 60 FPS मैक्स बिटरेट पर। देखते हैं कौन सा फोन सबसे तेजी से real life video editing test scenario में वीडियो एडिट करके देता है। और टेंशन मत लेना, लास्ट में सबकी बैटरी भी चेक की जाएगी। तो वही यहाँ पे काफ़ी बड़े मार्जिन से Moto Edge 50 Pro ने सबसे पहले टेस्ट कंप्लीट कर दिया है और एक चीज़ क्लियरली प्रूव कर दी है कि भाई सिर्फ बेंचमार्क्स इंपॉर्टेंट नहीं होते, रियल लाइफ में जब आप फोन को यूज करने के लिए जाते हो तो रिजल्ट्स अलग भी हो सकते हैं। और यार यहाँ पे सेम चीज मैं कहना चाहूंगा Realme 12 Pro Plus के लिए भी। वैसे इसने ऑलमोस्ट ढाई मिनट ज्यादा लगा दिया Moto Edge 50 Pro से टेस्ट कंप्लीट करने में, लेकिन अपने कॉम्पिटिशन से ये पीछे चल रहा था स्टार्टिंग में, लेकिन रियल लाइफ एडिटिंग सिनेरियो में इसने बाजी मार ली। और यहाँ पे ऑलमोस्ट 40 से 50 सेकेंड बाद Redmi Note 13 Pro Plus ने भी टेस्ट कंप्लीट कर लिया है, लेकिन यहाँ पर सबसे पीछे रह गया Nord CE4। VN app अगर आप यूज़ करने वाले हो तो भाई टेस्ट रिजल्ट्स कुछ ऐसे दिखने वाले हैं आपको। सबसे आगे है Moto Edge 50 Pro, उसके बाद Realme 12 Pro Plus, फिर Redmi Note 13 Pro Plus and then आखिरी में Nord CE4। Last में बैटरीज पर नजर डालें तो दोनों ही फोन्स जिन्होंने सबसे तेजी से वीडियो एडिट किया था सबसे कम बैटरी है इनमें। Realme 12 Pro Plus में 66%, Moto Edge 50 Pro में 68%, Redmi Note 13 Pro Plus थोड़ा आगे है 71% के साथ, लेकिन भाई यहाँ पर काफी बड़ी लीड है OnePlus Nord CE4 के पास, 77% पे है ये पूरी की पूरी दो घंटे की टेस्टिंग के बाद। वैसे मैंने दो और वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर पर टेस्ट किया काइन मास्टर में। फर्स्ट था Redmi, second Realme, third था Moto and यहाँ पर भी लास्ट में कंप्लीट किया Nord CE4 ने। एंड इन शॉर्ट्स में फर्स्ट था Realme, second था Redmi, बाकी Nord CE4 और Motorola ने तो साथ में ही टेस्ट कंप्लीट किया। खैर अब सारी टेस्टिंग आपने देख ली। परफॉर्मेंस के मामले में एज सच कोई क्लियर कट विनर निकल कर नहीं आया, लेकिन बैटरी के मामले में यहाँ पर एक विनर था। अगर आपको पता है तो नीचे कमेंट्स में बताओ। वैसे Redmi Note 13 Pro Plus का परफॉर्मेंस बैलेंस था, पूरी टेस्टिंग में बेंचमार्क्स में ऐसा कोई मेजर ड्रॉप ऑफ नहीं मिला, ऑल्दो सीपीयू टेम्परेचर इसका थोड़ा फ्लक्चुएट करता है। बैटरी बैकअप आपको इसमें अच्छा खासा मिल जाएगा। बाकी इसमें गोरिल्ला ग्लास विक्टस की प्रोटेक्शन भी है एंड साथ ही में IP68 rating, तो अगर ड्यूरेबल फोन देख रहे हो this could be one of your choices. वैसे ड्यूरेबल एंड IP68 rating तो Moto Edge 50 Pro में भी है। और यार इन हैंड फील वाइज ये डेफिनेटली मेरा फेवरेट फोन है और कर्व डिस्प्ले के मामले में भी ऐसा लगता है इसका डिस्प्ले एकदम पॉप ऑफ करके बाहर आ रहा है। बेंचमार्क्स में स्टार्ट इसने अच्छी ली थी, बेस्ट परफॉर्मेंस था ये स्टार्टिंग में, लेकिन लॉन्ग ड्यूरेशन पर यूज करने में मैंने देखा कि इसमें परफॉर्मेंस हिट्स देखने को मिलते हैं। और यार वही चीज है, कंसिस्टेंसी के मामला यहाँ पर गड़बड़ है। गेमिंग एंड परफॉर्मेंस के लिए मैं इसको अलग से रिकमेंड नहीं कर सकता, लेकिन मल्टीमीडिया कंजम्पशन और कॉम्पैक्ट फॉर्म फैक्टर अगर आपकी प्रायोरिटी है तो फुल मजे देगा ये, क्योंकि इसमें डिस्प्ले पोर्ट USB 3.1 support है, प्लस सबसे तेज चार्जिंग है इसमें 125 वॉट की। पर भाई चार्जिंग की बात हो रही है तो OnePlus Nord CE4 अनडाउटेडली बैटरी का किंग है। इसमें जो एक्स्ट्रा बैटरी है it passed with flying colours, लेकिन वही चीज है यार, परफॉर्मेंस अंडरक्लॉक्ड सा फील हुआ मुझे Nord CE4 का। एंड यहाँ पे स्नैपड्रैगन 7 जेन 3 एकदम न्यू चिपसेट है, तो इन दोनों ही फोन्स में इतनी कुछ खास ऑप्टिमाइजेशन नहीं है फिलहाल, पर विद टाइम अपडेट्स के साथ इंप्रूव होने के काफी ज्यादा चांसेस हैं। By the way long duration usage में Nord CE4 का ऑप्टिमाइजेशन बेटर है Moto Edge 50 Pro से, पर्टिकुलरली कंसिस्टेंसी के मामले में। Nord CE4 वैसे अगर आप में से किसी ने भी खरीदा है तो अपना एक्सपीरियंस नीचे कमेंट्स में जरूर बताना, सबकी हेल्प हो जाएगी। अब Realme 12 Pro Plus इकलौता फोन है विद पेरिस्कोप लेंस। कैमरा इस फोन की मेन स्ट्रेंथ है, लेकिन जब बात आती है परफॉर्मेंस की तो यार उस मामले में ये एकदम एवरेज है, एटलीस्ट अपने आसपास की प्राइस रेंज वाले फोन्स के हिसाब से। ऑल्सो इसमें बैटरी 5000 एमएएच की होने के बाद भी मोटो की 4500 एमएएच की बैटरी के बराबर ही बैकअप दिया इसने। एंड चारों फोन्स में से सबसे स्लोएस्ट चार्जिंग भी इसी की है। लेकिन भाई इसके कैमरा का मैजिक देखना चाहते हो और किसी फोन के साथ कंपैरिजन देखना है कैमरास का, तो मुझे अभी नीचे कमेंट्स में बताओ और मैं आप लोगों को मिलता हूं नीचे कमेंट सेक्शन में ही।